हेई नमस्कार दोस्तों आप सभी कई को और नहीं इंट्रेस्टिंग वीडियो में स्वागत है तो यहाँ पे एक या नाइटली बीटा अपडेट आ गया है हमारे मियो आई 10 के लिए जो कि है 9218 का जो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है 9218 तो यह अभी क्लोज बीटा अपडेट है यही बीटा आपडेट आपको 922 करके मिलेगा तो यह क्लोज बीटा यूजर्स के लिए आता है अगर आपको फ्लेश करना है इसको यूज करना है पहले सबसे पहले तो link इसका नीचे description में दे दिया है यह नोट 5 प्रो, नोट 6 प्रो से रिकॉर्डिंग हो रही है, उसका भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, नोट 6 प्रो का रिव्यू आई बटन में आपको मिल जाएगा, उसका मैं पहले वाले चैनल पे आपको डाल के दिखा दूँगा, तो यहाँ पर क्या क्या फीचर मिलता है, सब चीज आपको यहाँ पर बताने की पूरिश कोशिश में यहाँ पर रहती है, तो यहाँ पर देख लेते हैं, तो सिस्टम अपडेट में सबसे पहले आपको चल कर यहाँ पर दिखा दूँँ, तो आप देख सकते हैं, 9 to 18, Nightly Update, आपको यहाँ पर यह देखने को मिलेगी, तो इसमें 2-3 काफी अच्छे फीचर आए हैं, और एक फीचर जो बहुत Mostly Weighted फीचर था, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, तो वीडियो की एंड तक बने रहना मैं बताता हूँ, आपको यहाँ पर यहाँ पर देखने को मिलती है, तो सबसे पहले अपडेट में आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, कि Finally Android Security Patch आ गया है 2-1 का, February में 8 दिन बचे हैं अभी, और अब February का अपडेट दिया है, तो इस बार फिलाल लेट हो गया है, फैब का अपडेट हो सकता है, अगली बार मार्च का जल्दी से हमको देखने को मिल जाए, लेकिन अभी तो मार्च फैब का अपडेट लेट हो गया था सुकरटी पैच का, दो एक का भी हमको यहाँ पर देखने को मिलता है, और Android वर्जिन 8.1 ही है, यार नहीं इसको अपडेट करा है, 9.1 नहीं आया है, हो सकता है मार्च के अंड तक आया, क्योंकि चाइना में मार्च के अंड तक आने की पूरी का इंफर्मिशन है, तो इसमें देखो कब तक मिलता है, और मिल जाया बढ़िया है जल्दी से, तब ह अच्छा लगेगा, तो यहां पर मैंने नोट्स में नोडाउन कर रखें कि क्या क्या फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे, तो इसमें से कुछ आगे के फीचर्स आपको 19, 18, 15 वाले में ही देखने को मिल गयते हैं, जैसे कि अपडेटर अप में आपको नया उप्शन, मी अपको नया उप्शन देखने को मिल गया है, मी क्लाउड एप, उसके लावा मी फाइल मेनेजर, मी थीम एप में अपडेट, उसके लावा मी लाइव वाल पेपर अपडेट, स्मार्ट अलार्म, साउंड, वीडियो कॉल, न्यू वाल पेपर और डार्क मोड, जिसको लोग अभी भी नहीं यूज कर पा रहे हैं, समझ नहीं पा रहे हैं कैसे करना है, तो भाई आई बटन में लिंक दे दिया है, वीडियो पूरी देख लो, फुली तरीके से मैं उसको एक्स्प्लेइन करा है, तो अब आजाते हैं कि इसमें आपको क्या अपडेट नहीं है, देखन करने को मिल गया है, अपडेट में आप यहां पर देख सकते हैं, उपर आप गूगल आपको इस तरीके का दिखाई देगा, और यहां पर आई थिंक एड्स कम हो जाएंगे, क्योंकि इस टाइम गूगल का आपको सर्चबार मिल ला है, तो एड्स तो यहां से नहीं आएंग कि लेंगे, नहीं आएंगे, ऐसी उमीद है, आगे छलके पता चलेगा, उसके बार नीचे ट्विटार्स के मूउमेंट देखने को मिल जाएंगे, यहां पर और यहां प्रीय प्र tart वार्यर और वो मिल जाएगा आपको नीचे तो इस तरीके से आप यहां पर इसको refresh करके और भी देख सकते हैं कि ट्वीटर पे क्या trending में चला है आपकी आईडी नहीं है कोई बात नहीं तब भी आपको यहां पर यहां पर यह देखने को मिल जाता है और इसलिए आपको इसको more पे करोगे तो आपको यह मी ब्राउजर में open कर देता है तो more पे मत करना simply रिफ्रेश करे देना क्योंकि मी ब्राउजर बहुत ही घटिया है और बहुत ही घटिया होता जा रहा है तो उसको use मत करिएगा उसके लावा यहां पे shortcut में आप more में दवाओगे तो आपको नीचे more की setting और मिल जाएगी तो यह तरीके से भी आप इसको check out कर सकते हो दूसरी चीज़ आपको यहां पे mute voice assistant in silent mode अगर आप silent mode में करोगे तो voice assistant आपका mute भी हो जाएगा उसके बाद है location scanning in privacy location scanning आपको देखने को मिल जाती है privacy के अंदर आप privacy में जाओगे तो location scanning का भी option आपको यहां पे देखने को मिल जाता है आप इसको turn off और या on भी कर सकते हो अपने हिसाब से फिर volume की shortcut and accessibility आपको अब यहां पे volume button को 3 second press करेंगे तो आप accessibility shortcut भी on कर सकते हैं फिर हैं यहां पे हमारा wifi का तो wifi में additional setting में जाएंगे तो wifi speed mode देखने को मिल जाएगा जिससे अगर आप regular mode में है तो share bandwidth between background process and the app आपको बराबर बराबर चलेगा लेकिन आप wifi में आ जाओगे तो बहुत ही speed आपकी तेज हो जाएगी इसका उसके बाद अब आ जाते हैं एक चीज में में जो उसमें मैं लिखना भूल गया face unlock face unlock in app lock तो यह नया feature जो यहां पर add हुआ है और बहुत ही धासू पीचर बहुत ही दिनों से इंतजार किया हूँ feature app lock का आपको देखने को मिल जाता है तो app lock यहां पे open करोगे तो सबस देखने को मिल जाएगा update करने के बाद फिर आप यहां पर setting में जाओगे और नीचे आप यहां पर देख पाओगे face unlock unlock with face face unlock app using face data तो यह option काफी अच्छा आपको यहां पर देखने को मिल जाता तो जैसे ही आप face unlock जाओगे फिर से आपको यहां पर देखने को मिलेगा verifying face औ मैंने यहां पर lock लगाया है WhatsApp पे गैलरी पे तो मैंने इस पर टैप करा और देख सकते हैं तुरंती अगर इसने scan नहीं करा और मेरा face unlock नहीं हुआ अब मुझे यहां पर app कर दवाना पड़ेगा उसके बाद हुआ अब यहां पर मैं आगे कर लेता हूँ दोनों हाथ अपनी उमलिया सब ताकि आप लोग ना कहो कि मैं उससे कर रहा हूं तो गैलरी में गए और यहां पर देख सकते हैं आपको तुरंत हो गया देखो भाई चार उमलिया आगे यह आगे और इसको बंद करा गैलरी में गए face दिखाया और unlock हो गया तो देख सकते हो super fast यहां पर unlocking हो रह आपका face दूसरे सरफ है जैसे कि मैंने भी face mode लिया है देख सकते हो यह अनलॉक नहीं हो रहा है तो इसके लिए आपको फिंगर प्रिंट जो है अपनी यहां पर लगानी होगी उसके बाद यह फिंगर प्रिंट से automatically unlock हो जाएगा तो इस तरीके से यहां पर यह हो गया है और जल्दी से जल्दी like करके यार वीडियो को share भी कर दो और बस आज के वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद आई तो like कर दो शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ अगर कोई question अभी भी आपका बाकी है तो पूछलो मुस्से comment section में और join my telegram group वहां पर मैं आपको सबसे लिंक देता हूं मिलता हो नहीं वीडियो में तब तक लिए जहन बंदे मातरम टेक क्यार बाबाई